आज मैं आपको इंद्रा गांधी युनिवर्स्टी जो की मीरपूर, रिवाडी, हरियाना के अंदर है उसका बीएड सेकंड यर का कोशन पेपर दिखा रहा हूँ अगस्त 2021 में ये पेपर हुआ है, चार पेज का ये कोशन पेपर है, असेस्मेंट फोर लर्निंग का ये कोशन पेपर है, तीन गंटे का ये पेपर था, असी नमबर का ये पेपर था, देख लेते हैं किस परकार कोशन आई हुए हैं इस युनिवर्स्टी के अंदर, पलस हम य ये भी देखेंगे कि मेरे चैनल के दुवारा मेरे दुवारा बताए गई कोशनों में से कितने कोशन इस पेपर में आई हुए हैं इसमें कोशन नमबर वन है, write short note on the following A. difference between measurement and evaluation ये मैंने करवाया वाता B. meaning of qualitative assessment ये भी मैंने करवा रखा है C. advantages of open book examination ये भी करवा रखा है D. demerits of range Q. describe the concept of evaluation, explain the principle of evaluation in detail ये भी मैंने करवा रखा है Q. describe the revised bloom taxonomy of instructional objectives with examples 16 नमबर के अंदर पूछा गया है Q. number 4 What do you mean by questionnaire, explain the merits and demerits of questionnaire 16 नमबर के अंदर पूछा गया है और ये मैंने करवा भी रखा था Q. number 5 What are the merits and demerits of observation as a tool of evaluation What precaution should be used while using observation 16 नमबर के अंदर बताओ Q. number 6 What is grading system What are advantages and limitations of grading system describe 16 नमबर के अंदर पूछा गया है और ये मैंने करवा रखा था Q. number 7 What do you mean by semester system What are the merits of semester systems over annual system Q. number 8 What is the importance of statics in educational assessment Describe in detail 16 नमबर के अंदर पूछा गया है Q. calculate mean and median of the following data बहुत ही असान कोशन आया वाता है और ये 16 नमबर के अंदर था मैंने mean median mode बहुत अच्छे से करवाया हुआ है अपने चैनल के अंदर आप सभी बच्चों से छोटी सी request यही रहेगी देखिए मेरे चैनल पर जितनी भी वीडियो है सभी को जरूर देखा करें मेरी वीडियो देखने का सबसे बड़ा फैदा यह होगा कि आप B.A.D. के एक्जाम में फेल नहीं हो सकते पलस अपने कोशन पेपर की PDF मेरी email ID पर PDF में जरूर सेंड किया करें